Hello everyone, welcome to our YouTube channel. My name is Amit. चलिए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। देखिए, हमने जो ईवीएस की Answer key है उसको कर लिया है, हमने जो सीडीपी है उसकी भी Answer key को कर लिया है। और मैं प्राउडली बोल सकता हूँ, जिन्होंने हमारी थ्योरी क्लासेस को देखा था उनका एग्जाम बहुत ही अच्छा गया होगा। ठीक है, ये चीज़ मैं पहले भी बता चुका हूँ, कुछ भी हमारी थ्योरी क्लासेस से बाहर नहीं था। ठीक है, और अब हम डिस्कस करने वाले हैं आपके हिंदी सेक्शन को। तो जिन्होंने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि अभी आपका जस्ट CTET का एग्जाम हुआ है, अभी तो आगे आपको बहुत कुछ करना है। ठीक है ना। और जिस तरह से हमने ईवीएस को एकदम BEST तरीके से किया था ना एनसीईआरटी को, इसी तरीके से हम मैथ, आपकी साइंस, ईवीएस, आपकी सोशल साइंस, कंप्यूटर, स्टैटिक जीके, हम हर सेक्शन को स्टार्ट करने वाले हैं और आपको एकदम BEST से BEST MATERIAL मिलेगा। ठीक है, तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपकी कोई भी क्लास मिस ना हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, स्टार्टिंग में जो आपके क्वेश्चन थे ना, इक्यानवे से लेकर निन्यानवे तक, ये आपके इस गद्यांश के ऊपर डिपेंड थे। ठीक है, तो देखिए मैंने इस गद्यांश को अच्छी तरीके से पढ़ लिया है, तो मैं आपको डायरेक्ट आंसर बता रहा हूं, आप चेक कर सकते हैं। ठीक है, आपका फर्स्ट क्वेश्चन था, गद्यांश के अनुसार सबसे धन्यवाद कहने का कारण क्या नहीं है। देखिए, आपसे नहीं पूछा था, तो जब आप फर्स्ट लाइन के अंदर जाएंगे ना तो आप खुद देख सकते हैं, अपने स्वार्थ या संस्कृति के कारण सामान्य व्यवहार, तो तीनों चीजें आपकी कवर हो चुकी हैं। आपकी संस्कृति भी आ गई, आपका स्वार्थ भी आ गया, और आपका स्वभाव यानी कि आपका क्या हो गया इसके अंदर व्यवहार, ये भी इंक्लूड हो गया। तो कौन सी चीज इंक्लूड नहीं थी? आपका आंसर नंबर थ्री यानी कि दया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। हर बुराई अज्ञान के अंधकार में फैलती है, से तात्पर्य बताइए। तो इसका सीधा और सिंपल सा आंसर था, अज्ञानता के कारण ही आपकी बुराइयां फैलती हैं, यानी कि आंसर नंबर सेकंड। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। सुख दुख का कारण क्या है? आपका करेक्ट आंसर होगा कर्म, यानी कि आंसर नंबर सेकंड। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। गद्यांश के अनुसार प्रायश्चित के साथ साथ मानव को क्या करना चाहिए? पुरुषार्थ करना चाहिए। आपका करेक्ट आंसर होगा आंसर नंबर फर्स्ट। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। मन की कोठरी को स्वच्छ रखें से क्या तात्पर्य है? देखिए, जब भी आप गद्यांश करते हैं ना, तो उसके अंदर आपका हिडन जो मीनिंग है ना वो छुपा होता है, हमें उस हिडन मीनिंग को देखना होता है। तो यहाँ पर जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो होगा मन से बुरे भावों का निष्कासन करना। निष्कासन का मतलब होता है बाहर निकालना। ठीक है, तो करेक्ट आंसर होगा आंसर नंबर फर्स्ट। आगे बढ़ते हैं। जीवन का मुख्य लक्ष्य क्या है? अब इसके अंदर आप हंड्रेड परसेंट कंफ्यूज होंगे और दो चीजों में कंफ्यूज होंगे, एक आंसर नंबर फर्स्ट के अंदर और एक नंबर सेकंड में, यानी कि ईश्वर के प्रति आभार प्रकट करना और ईर्ष्या से ऊपर उठना। और यहां पर जो आपका करेक्ट आंसर होगा ना वो होगा आंसर नंबर फर्स्ट, ईश्वर के प्रति आभार प्रकट करना। आप यहाँ पे लास्ट लाइन के अंदर देख सकते हैं, ईश्वर के प्रति आभार प्रकट करना ही ऐसा अचूक तरीका है।
जो हमें असंतुष्टि और ईर्ष्या जैसी निकृष्ट बातों से ऊपर उठाता है, और यही हमारे जीवन का मूलभूत क्या है, लक्ष्य है। तो यहां पर जो हमारा करेक्ट आंसर होगा आंसर नंबर फर्स्ट। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। स्वार्थ का विलोम क्या होगा? आपका नॉर्मल सी बात है, निस्वार्थ हो गया। उसके आगे देखते हैं, मानवीय शब्द का प्रत्यय बताइए। अब देखिए यहां पर भी आप कंफ्यूज होंगे फर्स्ट के अंदर और सेकंड के अंदर। जब भी आप प्रत्यय और उपसर्ग वाले जो क्वेश्चन होते हैं ना, हमेशा आप याद रखिए वो संधि जो विच्छेद होते हैं उन पे डिपेंड होते हैं। तो आप सबसे पहले उस वर्ड का संधि विच्छेद कर लीजिए। अगर आप मानवीय का करते हैं तो आप लिखेंगे मानव प्लस में ई है। अब मैंने बड़ी ई क्यों ली है? देखिए आपके मानवीय के अंदर बड़ी ई की मात्रा आ रही है, तो आप इस चीज को याद रखना। अगर हम मानव को देखते हैं तो मानव के अंदर क्या है, आपका लास्ट में ए है और प्लस में इसमें क्या आ रहा है, ई। तो ए प्लस ई है ना, वो क्या बनेगी, बड़ी ई बनती है, कभी भी छोटी ई बन के नहीं बनेगी। कभी आप ये ले लें, अगर आप ये लेंगे ना तो आप मानवीय फिर आपको ऐसे लिखना पड़ेगा। तो हमें जो बड़ी ई है वो लेनी पड़ेगी, तभी आपकी मानवीय में बड़ी ई की मात्रा आएगी। तो यहाँ पर जो आपका करेक्ट आंसर होगा ना वो होगा आंसर नंबर फर्स्ट, यानी कि ई है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। कौन सा शब्द युगम समूह से भिन्न है? ज्ञान अज्ञान सही है भाई, अपोजिट दे रखा है। ठीक है, अंधकार अंधेरा, ये आपका गलत है। तो राइट आंसर क्या होगा? आंसर नंबर सेकंड, क्योंकि बाकी सब क्या है, एक दूसरे के अपोजिट है, शुद्ध अशुद्ध, सुख दुख, ज्ञान अज्ञान। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? आंसर नंबर सेकंड, क्योंकि यही आपका क्या है, भिन्न है। आगे बढ़ते हैं। देखिए इसके बाद क्या दे रखा है आपको, एक काव्यांश दे रखा है और काव्यांश के ऊपर आपको क्वेश्चन निकालने थे। और काव्यांश में भी हम क्या करते हैं, उस चीज के हिडन मीनिंग को समझते हैं। ठीक है, जो आपका मेन जो सार होता है ना वो हमें समझना होता है। तो देखिए कविता का मुख्य स्वर क्या है, तो आप कविता को पढ़िए। आया समय उठो तुम नारी, युग निर्माण तुम्हें करना है, आजादी की खुदी नींव में तुम्हें प्रगति पत्थर भरना है, अपने को कमजोर न समझो, जननी हो संपूर्ण जगत की गौरव हो तुम। ठीक है, तो अब देखिए आप कविता का मुख्य स्वर क्या है, तो यहां पर जो आपका करेक्ट आंसर आएगा वो आएगा स्त्री शक्ति, यानी कि जो नारी शक्ति है, नारी शक्ति के बारे में बात हो रही है। आगे बढ़ते हैं। कविता के अनुसार स्वतंत्रता प्राप्ति में स्त्री की भूमिका क्या है? नगण्य। नगण्य का मतलब होता है उसकी कोई भूमिका नहीं है, ये तो गलत है भाई। अप्रासंगिक, ये भी आपका गलत है। अप्रासंगिक का मतलब होता है कि कोई लेना देना ही नहीं है। औसत है, ये भी आपका गलत है। करेक्ट आंसर क्या होगा? आंसर नंबर फोर, यानी कि संज्ञान योग्य, यानी कि वैल्यूबल है, उसकी वैल्यू है, नारी की भी वैल्यू है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। स्त्री के लिए किस विशेषण का प्रयोग नहीं किया गया है? लेकिन नहीं की बात हो रही है, तो आप देखते हैं अबला, गौरव, सबला और नींव। आप गौरव और नींव तो आपको इसके अंदर मिला है। अब आप सबला को देखिए, सबला एक पॉजिटिव वर्ड है जो नारी के लिए आप यूज कर सकते हैं, लेकिन जो अबला है ना वो आपका राइट आंसर होगा, क्योंकि यहां से हमें नहीं पूछा था। अबला का मतलब होता है एकदम कैसी, डरी हुई, सहमी हुई, उस टाइप से होता है अबला का मतलब, यानी कि दयनीय स्थिति के अंदर। तो आपका जो करेक्ट आंसर होगा आंसर नंबर फर्स्ट होगा, इसका यूज नहीं किया है। आगे बढ़ते हैं।
स्त्री की निर्माणकारी शक्ति का भाव कविता की किस पंक्ति में निहित है? तो देखिए निर्माणकारी शक्ति की बात हो रही है, यानी कुछ ना कुछ निर्माण किया जा रहा है। तो देखिए आप, जननी हो संपूर्ण जगत की, गलत है भाई। कमजोर न समझो, ये भी गलत है। युग निर्माण तुम्हें करना है, ये होगा करेक्ट आंसर, यानी कि आंसर नंबर थ्री। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नंबर चार देखिए आप, कविता के अनुसार स्त्री को स्वयं की शक्ति को पहचानना होगा, यही होगा आपका करेक्ट आंसर। आगे देखते हैं, जननी के रूप में ही रहना होगा, गलत है भाई। गौरव गान करते रहना होगा, ये भी आपका गलत है। पत्थर भरने का कार्य ही करना होगा, ये भी आपका गलत है। करेक्ट आंसर होगा आंसर नंबर फर्स्ट। आगे देखते हैं, जननी हो संपूर्ण जगत की पंक्ति में कौन सा अलंकार है? इसके अंदर मिलेगा आपको रूपक अलंकार। कौन सा अलंकार? रूपक अलंकार। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब देखिए ये आपका पेडागोजी सेक्शन है। हमेशा मैंने आपको बताया था जब थ्योरी क्लासेस करवाई थी, मैंने दस थ्योरी क्लासेस डाली थी और वहां से क्वेश्चन आपके आए हैं। ठीक है, और मैंने उस समय भी आपको बताया था CTET में अप्लाइड क्वेश्चन आते हैं, तो आप सभी ऑप्शंस को हंड्रेड परसेंट पढ़ना। ठीक है, और अगर समझ में ना आए फर्स्ट टाइम में तो आप कम से कम दो बार तो पढ़ना ही पढ़ना, क्योंकि टीचिंग लाइन में कभी भी टाइम की कमी नहीं होती है। आपके बस कंसेप्ट क्लियर होने चाहिए, आपको उस चीज़ की नॉलेज होनी चाहिए। तो देखिए आप, कक्षा तीन की अध्यापिका अपने शिक्षार्थियों को नई शब्दावली से परिचित करवा रही है। निम्नलिखित में से कौन सा नई शब्दावली सिखाने का प्रभावशाली तरीका है? तो देखिए आप, अध्यापिका बच्चों को शब्दों की ठोस परिभाषा बताए, गलत है भाई। ठोस परिभाषा बताने का मतलब तो ये हो गया आप रटवा रहे हैं, ऐसा तो नहीं करेंगे आप। अध्यापिका स्थिति विशेष के अनुसार उस शब्द का अर्थ समझाने की कोशिश करे, ये होगा आपका करेक्ट आंसर, क्योंकि इसका मतलब है संदर्भ में पढ़ना, स्थिति के अनुसार, सिचुएशन के अनुसार पढ़ना। ठीक है, तो करेक्ट आंसर क्या होगा आपका? आंसर नंबर बी। आगे बढ़ते हैं, भाषा सीखना किससे संबंधित है? हर किसी को पता है भाषा सीखना क्या है, एक कौशल ही तो है ना, एक स्किल ही है ना। हमारी कितनी स्किल होती है? चार स्किल बताई थी मैंने, ठीक है ना, और उसका नाम क्या दिया था मैंने? एल एस आर डब्ल्यू। जिसने थ्योरी क्लासेस देखी थी उनके लिए क्वेश्चन इजी होंगे। ठीक है, आगे देखते हैं, उस युक्ति का चयन कीजिए जो नीचे दिए गए उदाहरण से मेल खाती है। मैं भाषा पर ध्यान केंद्रित रखती हूँ, मैं इस बात का पूरा ध्यान रखती हूँ कि यह सही हो। तो देखिए आप, पुनरावर्ती करना यानी कि दोहराना गलत है भाई। स्व निरीक्षण ये होगा आपका करेक्ट आंसर, यानी कि आप खुद निरीक्षण कर रहे हैं, आप खुद क्या हैं, केयरफुल हैं कि आप गलतियां नहीं करेंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। कक्षा दो के विद्यार्थी एक कविता गा रहे हैं, यह मेरी नाक है, यह मेरे कान। यह कविता गाते समय वे शरीर के जिस अंग का नाम लेते हैं उस अंग को स्पर्श भी करते हैं। अध्यापिका किस विधि का प्रयोग कर रही है? मैंने ये चीज आपको थ्योरी क्लासेस में बताई थी, इसको बोला जाता है total physical response, TPR, total physical response, और जिसको हिंदी में बोला जाता है समग्र भौतिक प्रतिक्रिया। ठीक है, तो एक सौ नौ का आंसर हो जाएगा आपका आंसर नंबर सेकंड। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
पठन के तरीकों का पाठक को क्या करना चाहिए से मिलान कीजिए। तो देखिए जैसे अनुमान लगाना है तो आपका यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा आंसर नंबर फोर होगा, ठीक है, यानी कि ए का फाइव, बी का वन, सी का टू, डी का फोर और ई का थ्री। आप एक्सप्लेनेशन में आप खुद मिलान करके देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका करेक्ट आंसर आएगा आंसर नंबर फोर। आगे बढ़ते हैं। उसके बाद है आपका विद्यार्थी पिछली इकाई से शब्द लेकर पांच प्रश्नों के उत्तर समूह में, ये है आपका मेन वर्ड, समूह में देने का काम कर रहे हैं। वे अपने सवालों को दूसरे समूहों के साथ अदला बदली करते हैं और सवालों के उत्तर देने की कोशिश करते हैं। यह किसका उदाहरण है? देखिए आप, फीडबैक का गलत है भाई, पठन आकलन ये भी आपका गलत है। करेक्ट आंसर होगा सहपाठी आकलन। यानी कि क्या कर रहे हैं बच्चे, आपस में एक दूसरे का असेसमेंट कर रहे हैं, एक दूसरे की हेल्प से कर रहे हैं। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आंसर नंबर थ्री। आगे बढ़ते हैं। मुझे यह काम बहुत ही पसंद है। जब अध्यापिका मुझे एक कार्ड देती है जिस पर कोई शब्द या वाक्य लिखा होता है, मैं उससे संबंधित अभिनय करती हूँ और समूची कक्षा उस शब्द या वाक्य के बारे में अनुमान लगाती है और मैं क्या कर रही हूँ, अभिनय कर रही हूँ। जो कीवर्ड होते हैं ना उनको पकड़ो आप, ठीक है। शिक्षार्थी की प्राथमिकताओं के साथ शिक्षार्थी की टिप्पणी की पहचान कीजिए। तो देखिए जब मैं सुनती हूँ तो मुझे भाषा अच्छी तरह से याद रहती है, गलत है भाई, यहाँ पर सुनने की बात नहीं हो रही है। जब मैं कार्ड से वाक्य को याद करती हूँ तो मुझे भाषा अच्छी तरह से याद होती है, गलत है भाई। जब मैं गतिक बोधक तरीके से संलग्न करती हूँ तो मुझे भाषा अच्छी तरह से याद रहती है। ये होगा आपका करेक्ट आंसर, क्योंकि गति बोधक का मतलब क्या है, आपकी मोटर स्किल्स का यूज करते हुए वो क्या कर रही है, अभिनय कर रही है, आपके इशारों से, आपके हाथों से, आपके बॉडी के गेस्चर्स के साथ, एक्सप्रेशन के साथ, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप, निम्नलिखित कथनों को पढ़िए तथा सही विकल्प का चयन कीजिए। तो अभी कथन क्या दे रखा है, यानी कि एसर्शन, विद्यालय में प्रवेश करने वाले बच्चे अपनी आयु अनुसार भाषा के सक्षम प्रयोगकर्ता होते हैं, एकदम करेक्ट है भाई। आगे देखते हैं, भाषिक और सांस्कृतिक विविधता के कारण वे अपनी योग्यताओं का प्रदर्शन नहीं कर पाते, ये भी आपका सही है। तो आपका ए और आर दोनों सही है, परंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है। आप देखेंगे ऊपर पॉजिटिव बात है और नीचे क्या है, नेगेटिव चीज दी गई है, लेकिन है आपकी दोनों ही सही। तो राइट आंसर होगा आंसर नंबर फर्स्ट। आगे बढ़ते हैं। कक्षा पांच का मंजीत अपने अध्यापक से अलग शैली में बात करता है, अपने मित्रों से कुछ अलग तरह से और एक दो वर्षीय बच्चे से कुछ अलग तरह से बात करता है। और ये हमारा क्वेश्चन प्रैक्टिस सेट के अंदर आया था, मैंने आपको करवाया था, ठीक है। तो इसका तात्पर्य यह हुआ कि मंजीत जानता है कि सामाजिक स्थितियों में भाषा का प्रयोग किस तरह से करना है, भाषा के इस गुण को किस रूप में जाना जाता है, इसको बोला जाता है प्रैग्मेटिक।
और प्रैग्मेटिक को जब आप हिंदी में बोलते हैं उपयोगितावादी, क्या बोलते हैं? उपयोगितावादी, यानी कि एप्लीकेशन, वो चीजों को करके देख रहा है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? आंसर नंबर सेकंड। आगे बढ़ते हैं। एक मां ने इस बात की ओर ध्यान दिया कि उसकी बच्ची कभी-कभी ऐसे शब्द बोल जाती है जो न तो उसने कभी किसी वयस्क से सुने हैं और न ही अपने भाई बहनों से सुने हैं। इस बात को लेकर वह भ्रमित है, क्योंकि उसका मानना है कि बच्चे अपने परिवार और आसपास के परिवेश में लोगों का अनुकरण करके सीखते हैं। ये है मेन, आपका जो मेन लाइन है ना, जो मेन पंच है वो ये है। उनका यह मत किससे प्रतिध्वनित यानी कि मेल खाना होता है। देखिए व्यवहारवाद करेक्ट आंसर है भाई, बिहेवियरिज्म। जो बिहेवियर वाले जो लोग हैं ना, व्यवहारवादी जो हैं, वो यही बोलते हैं कि जो भाषा है वो अनुकरण से सीखी जाती है। तो करेक्ट आंसर होगा आपका आंसर नंबर फर्स्ट। आगे बढ़ते हैं। कौशलों के उस समूह को क्या कहेंगे जो बच्चे औपचारिक पठन निर्देश शुरू करने से पहले विकसित कर लेते हैं। औपचारिक का मतलब है जैसे आप स्कूल में गए ना, स्कूल में जाने से पहले ही, आप कक्षा में बैठकर पढ़ने से पहले ही, यानी कि आपने स्कूल में एडमिशन लिया ना, उससे पहले ही वो चीज़ें आप अपने अंदर विकसित कर लेते हैं और जो बाद में अकादमिक कौशलों के लिए बुनियाद प्रदान करती हैं। तो इसको बोला जाता है आपका उद्गामी साक्षरता, यानी कि अमरजेंट आपकी क्या होगी, लर्निंग, ठीक है, उद्गामी साक्षरता, ठीक है, यानी कि आपने टाइम से पहले ही चीज़ों को सीख लिया है, इसको बोला जाता है उद्गामी, यानी स्टार्टिंग के अंदर ही पठन कर लेना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। एक दादी नानी अपने घर में छोटे बच्चों को पुस्तकों से कहानियां पढ़कर सुनाना पसंद करती है। इस तरह से वह उन्हें पुस्तकों व नए विचारों से परिचित करवाती है और बच्चे भी इस प्रक्रिया में सक्रिय रूप से संलग्न रहते हैं। इस तकनीक को किस रूप में जाना जाता है? यह कहलाता है आपका संभाषिक पठन, ठीक है, यानी कि इसको बोलते हैं इंग्लिश के अंदर डायलॉग, डायलॉग रीडिंग। क्या बोला जाता है? डायलॉग रीडिंग, और हिंदी में बोलते हैं संभाषिक पठन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है आपका पठन सिखाने का वह उपागम जिसमें मूल तत्वों जैसे वर्णों और स्वनिम से शुरू होकर, यानी कि आप वर्ण से या स्वनिम यहां से स्टार्ट कर रहे हैं और आप आगे बढ़ते जा रहे हैं, किस साइड देखिए शुरू किया जाता है, जिसमें बच्चों को यह सिखाया जाता है कि समग्र रूप में पठन सीखने से पहले स्वनिम को शब्दों से मिलाया जाता है। इस उपनिगम को या इस उपागम को आप क्या कहेंगे? तो देखिए आपने वर्ण से या स्वनिम से स्टार्ट किया, इसके बाद आप किस पे आएंगे? अक्षर पर आएंगे, फिर आप शब्द पे आएंगे, उसके बाद आप वाक्य में आएंगे, उसके बाद आप आगे प्रस्ताव में, इस तरीके से बढ़ते जाएंगे। और यह कहलाता है आपका बॉटम अप उपागम, अधोगामी, यानी कि नीचे से ऊपर की तरफ बढ़ते जा रहे हैं आप, ठीक है। तो करेक्ट आंसर होगा आंसर नंबर फर्स्ट। आगे देखते हैं, निम्नलिखित कथनों को पढ़िए तथा सही विकल्प का चयन कीजिए। अभी कथन क्या है? ध्वन्यात्मक वर्तनी के प्रयोग से सही वर्तनी लिखना सीखने की योग्यता मंद पड़ जाती है। ये गलत है भाई, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। आगे देखिए, जब बच्चे पारंपरिक वर्तनी के साथ अपनी आविष्कृत वर्तनी का उपयोग करते हैं तब यह सही वर्तनी लिखने की उनकी योग्यता को मंद नहीं करती है। ये होगा आपका करेक्ट, यानी कि ए तो आपका गलत है और जो आर है ना आर क्या है आपका, एकदम सही है, ठीक है, यानी कि आपका करेक्ट आंसर क्या होगा, आंसर नंबर थर्ड। आगे देखते हैं, नई भाषा सीखते समय बहुत से विद्यार्थी भाषा के अद्वितीय उच्चारण संबंधी नियमों के कारण भाषा बोलते समय प्राय आत्मविश्वास की कमी का सामना करते हैं। इस समस्या को दूर करने का बेस्ट तरीका क्या है? देखिए आप, कक्षा में ऐसे खेलों जैसी गतिविधियों का प्रयोग किया जाए जिसमें मौखिक अंतःक्रिया अधिक हो, ये होगा आपका करेक्ट आंसर। यानी कि एक तरह से बच्चों को क्या दें आप, अवसर दें, ठीक है। बाकी इनमें से आगे कोई भी नहीं होगा। देखिए वाक थेरेपी नहीं भाई, जब उन्हें समस्या है उनकी गलती में सुधार किया, ये गलत है भाई। बच्चे क्या करें, सहस्वर वाचन, ये भी गलत है। करेक्ट आंसर होगा आप उन्हें ज्यादा से ज्यादा बोलने का, अंतःक्रिया का, कन्वर्सेशन का क्या दें, अवसर दें। तो करेक्ट आंसर होगा आपका आंसर नंबर फर्स्ट। तो देखिए ये आपके हिंदी की आंसर की थी। आप रिलैक्स होकर आराम से मिलाइए, आपको ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं है, आराम से अपनी आगे की प्रिपरेशन कीजिए। और जिस तरह से हमने ईवीएस को एकदम बेस्ट तरीके से किया था, सीडीपी को बेस्ट तरीके से किया था, इसी तरीके से अब हम हमारी एनसीईआरटी का मैथमेटिक्स, साइंस, सोशल साइंस हर सब्जेक्ट को स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है ना। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपकी कोई भी क्लास मिस ना हो, क्योंकि अभी जस्ट ये आपने CTET क्लियर किया है, अभी आपके टीचिंग एग्जाम है, तो आप एनसीईआरटी के वैल्यू को समझिए और अगर आप वैल्यू को समझते होंगे तो आप 100% चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए आज के सेशन में सिर्फ इतना ही। Thank you.